प्रदेश में जिस तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं, प्रयागराज में अतीक और अरशद की जिस तरह हत्या हुई, क्या कहना चाहेंगे?
ये पूरा उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश के साथ साथ पूरे देश के अंदर एक तरह से लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल चौपट हो चुका है। अभी सतपाल मलिक जी ने जो बयान दिया है वो महामहिम राज्यपाल रह चुके हैं, कोई आम व्यक्ति नहीं है, बिल्कुल व्यक्ति रहे हैं। और उनने जो खुलासा करा है, इसके ऊपर इस सरकार की मंशा जो जब से ये हमा का अटैक हुआ, जब से ही इसका संशय सबों को था, इसके बारे में सब बात करे थे, लेकिन सरकार और देशभक्ति और एंटी नेशनल की बात सब विपक्षी दलों को बना दिया था, लेकिन आज इसके बाद में मामला का खुलासा हुआ है। तो इसके ऊपर जो सरकार है वो एक तरह से खुद टेररिस्ट के रूप में काम कर रही है, अपराधी के रूप में काम कर रही है। और हमने देखा है कि आपका ये, मुझे जहाँ तक ये लगता है कि जब ये सतपाल मलिक जी का जो बयान आया, इसकी पूरी डाइवर्ट करने के लिए, अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए उत्तर प्रदेश में ही हो गया। तो ये सरकार गुंडागर्दी खुद ही कर रही है और किसी को मरवा देती है राजनीतिक रूप से फ़ायदा लेने के लिए, ये जो भी इनका कार्य चलता रहता है।
हम्म।
तो इसका इनका जो असली चेहरा है वो जनता के सामने आया है।
लेकिन जो संसद में इनकी बहस होती है तो उसका कहीं ना कहीं ये लगाया जा रहा है कि योगी सरकार जिस तरह बयान उन्होंने दिया था, कहीं ना कहीं उसको दिखाया है सामने।
संसद में तो बहस वो होती है जो ये चाहते हैं, इनकी बहस होती रहे, इनके बिल जो इनने बड़ी बड़ी कंपनियों से जो सौदे कर रखे हैं उनके बिल पास हो जाए उसकी बहस होती है।
हम्म।
बाकी सिर्फ ये डाइवर्ट करने के लिए, अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए एक और कांड कहीं कर लेती है।
हम्म।
आज सबसे बड़ी बात ये है, आपने भी मेरे से सबसे पहला सवाल उत्तर प्रदेश का पूछा, ये डाइवर्ट करने की बात हुई है। आज अगर गंभीरता से देश की जनता को को मालूम होना चाहिए और इसकी इसका खुलासा होना चाहिए कि जो हवा में अटैक हुआ है, जो 40 से ज़्यादा लोग हमारे शहीद हुए हैं सीआरपीएफ के, मैं तो उस मंत्रालय का मंत्री रहा हूँ, डिफेंस में भी और होम में भी, तो उसके ऊपर बहुत बड़े सवाल पैदा हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। जी जी।
सरकार को अब बताना चाहिए कि इसके अंदर उनका क्या हाथ था।
ठीक।